Hello everyone, welcome back to my channel. ये बर्फ़ी मैं आप सबको दिखा रही हूँ, आज मैंने बनाया है और किस चीज़ से बनाया है, तो चलिए वीडियो में बने रहिए। एक्चुअली घी निकालते हैं, सभी निकालते हैं, पर मैं किस तरीके से निकालती हूँ, मैं दो तीन तरीक़ों से घी निकालती हूँ। तो आज मैं किस तरीके से निकाल रही हूँ वो मैं आप सबको दिखा रही हूँ। और इस तरीके से निकालने से कुछ भी इसमें वेस्ट नहीं जाएगा। तो आप सब बने रहिए वीडियो में, तो आप सबको पता लगेगा कि किस तरीके से हमें बर्फ़ी बनानी है। घी यहाँ पे हमने बनने रख दिया है, जो मलाई इकट्ठा हुआ है। एक्चुअली ये आठ दस दिन का मलाई है मेरा, तो मैंने डायरेक्ट ही इसे बर्तन में रख दिया है और इसे कंटिन्यूसली आपको चलाना है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो तले से लग जाएगा। और घी बनाने के लिए कभी भी आप जो बर्तन लेते हैं वो मोटे तले का लें, ताकि मतलब जले ना, तले से लगे ना। तो मोटा तला होगा ना तो इसे आप चला के और थोड़ी देर के लिए छोड़ोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरीके से आपको कंटिन्यूसली चलाना है। 10 से 12 या 15 मिनट में घी आराम से निकल जाते हैं, बन जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए उबाल आ चुका है बहुत अच्छे से। और जैसा कि मैंने बताया कि मैं दो तीन तरीक़ों से घी बनाती हूँ, तो एक तरीका तो ये है और दूसरा तरीका है कि जो मलाई है उसे आप फेंट लीजिए। जैसे हम छाछ बनाते हैं ना, दही को फेंट के छाछ बनाते हैं, उस तरीके से आपको फेंट लेना है। और उसके बाद में जो मक्खन है निकाल के गर्म करने रख दीजिए घी बनने के लिए। और उसका जो दूध बचेगा उसको आप नींबू डाल के या फिर विनेगर डाल के आप उसे फाड़ सकते हैं, पनीर बना सकते हैं मतलब उसका। तो इस तरीके से आप अगर घी निकालते हो ना तो कुछ भी वेस्ट नहीं होता है, कुछ भी आपको आ, मतलब बेकार नहीं जाता है आपका, आ, सारा कुछ यूज़ हो जाता है। तो आप देखें कि यहाँ पे घी बन के हमारा तैयार हो चुका है। ये मेरा घी का ही डब्बा है, तो इसी में इसे मैं छान लूँगी। और कभी भी घी छानने के लिए स्टील का ही स्टेनर यूज़ करें, प्लास्टिक ना यूज़ करें, नहीं तो पिघल सकता है, या फिर थोड़ा ठंडा हो जाए उसके बाद में ही आप उसे छानें इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे गरम गरम ही छान रही हूँ क्योंकि इसका घी जो है मुझे पूरी तरह से निचोड़ देना है। अगर ठंडा हो जाता है ना तो जो हम जो इसमें जो जला हुआ है ना उसमें रह जाता है घी, और मतलब निकलता नहीं है, काफ़ी सारा घी इसी में रह जा रह जाता है। तो इसीलिए मैं इसे गरम गरम ही मतलब छान रही हूँ ताकि इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा घी निकाला जा सके। तो इस तरीके से छन्नी में चम्मच की हेल्प से दबाते हुए घी निकाल लीजिए। और जो बच रहा है, जिसे हम मावा बोल सकते हैं या कुछ भी बोल सकते हैं, तो वो हम यूज़ करेंगे बर्फ़ी बनाने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ भी बेकार नहीं जाएगा, कुछ भी कुछ भी वेस्ट नहीं जाएगा। तो आप इस तरीके से अगर बनाओगे ना तो सारा कुछ आपका यूज़ हो जाएगा और जो बर्फ़ी है ना किसी को पता भी नहीं लगेगा आप कि आपने इस तरीके से बनाया है। बहुत ही टेस्टी बनता है और सिर्फ इसी चीज़ से हम बर्फ़ी नहीं बनाने वाले हैं, कुछ एक चीज़ इसमें हम और ऐड करेंगे जिससे कि बर्फ़ी का टेस्ट भी अच्छा आएगा और बहुत ही अच्छा सॉफ्ट भी बनेगा, खाने में भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे सारा ही घी मैंने छान लिया है और जो बचा है उसे मैं टेढ़ा करके रख दूँगी बर्तन को।
तो देखिए इतना सारा घी निकल चुका है। एक्चुअली 500 ग्राम जैसा घी ये है, डब्बा थोड़ा बड़ा है तो इसलिए ऐसे आ, मतलब थोड़ा कम लग रहा है, पर 500 ग्राम घी ये है। तो जो बचा हुआ है ना तो उसको हम इस तरीके से टेढ़ा करके रख देंगे ना तो वो निथर जाएगा। मतलब जितना भी आपका घी है ना मावा में वो पूरा निखर जाए निथर जाएगा। तो इसलिए इस तरीके से टेढ़ा कर दीजिए। ये एक्चुअली स्लिप हो रहा था तो फिर मैंने जो खलबट्टा होता है ना तो उसका ले लिया था और उस पर रख दिया है। तो देखिए यहाँ पे इतना सारा घी हमारा इकट्ठा हो चुका है। तो बस इसे आप डब्बे में ले लीजिए चम्मच की हेल्प से या किसी भी तरह से, और उसके बाद में जो बचा हुआ है तो उसे हम अपना मिठाई बनाने की तैयारी करेंगे। यहाँ पे कढ़ाई रख दिया है मैंने और कढ़ाई में जो हमारा बचा हुआ मावा है वो हम डाल देंगे। आप देख सकते हो बहुत भुरभुरा सा लग रहा है आपको, तो ऐसा नहीं इसमें घी थोड़ा बहुत है। और उसके बाद में हम यहाँ पे डाल देंगे चीनी। जितना भी मीठा आपको पसंद हो तो साथ में ही डाल दीजिए, मतलब जो आपने डाला है मावा उसके साथ में ही चीनी भी डाल दीजिए। एक्चुअली इसे मैं मावा ही बोल रही हूँ, आप क्या बोलेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और उसके बाद में हमें इसमें कुछ एक चीज़ें और ऐड करनी है। चीनी को थोड़ा सा पिघला लेना है आपको, थोड़ा सा मेल्ट हो जाए, बस इतना ही करना है आपको। बहुत ज़्यादा चीनी को नहीं पकाना है, चाशनी वाशनी आपको कुछ भी करना नहीं है, खाली आपको चीनी को मेल्ट कर लेना है ताकि बर्फ़ी जमाते बने। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक छोटा कटोरी मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और ये मैंने ले लिया है कोकोनट, तो कोकोनट को जार में डाल के और इस तरीके से मैंने ग्राइंड कर लिया है, थोड़ा सा पाउडर फॉर्म में कर लिया है। तो मिल्क पाउडर और कोकोनट दोनों ही चीज़ें आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो, मतलब ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, तो बहुत ही अच्छा आपका मिठाई का टेक्सचर आएगा और स्वाद भी आएगा। मेरे पास अभी इतना ही कोकोनट था तो मैंने इसलिए इतना ही ऐड किया, आप ज़्यादा ऐड कीजिएगा तो उससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। मिल्क पाउडर भी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। अब सारी ही चीज़ों को डाल के आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे मैंने बताया कि आपको इसमें चाशनी का इंतज़ार नहीं करना है, बस आप ये देखें कि आपका चीनी जो है वो मेल्ट हो चुका है अच्छे से, आ, मतलब वो दाना दाना दिखना नहीं चाहिए। तो उसके बाद में इसे आप मतलब उतार लीजिए, गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और एक बर्तन ले लीजिए जिसमें भी आपको ये फैलाना हो। तो आप थाली ले सकते हैं, प्लेट ले सकते हैं, कुछ भी आप जो लेना है ले सकते हैं, लेकिन उसमें आपको कुछ भी ग्रीस नहीं करना है। नॉर्मली हम जब कुछ जमाने के लिए बर्तन को लेते हैं तो उसको ग्रीस करना पड़ता है, तेल या घी हमें लगाना पड़ता है। पर इस, ये बर्फ़ी बनाने के लिए आपको बर्तन को चिकना करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें घी ऑलरेडी है, तो आपको फिर किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो बस यहाँ पे देखिए अच्छे से मेल्ट हो चुका है चीनी हमारा। और यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले लिया है जो एल्युमिनियम का है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हो, एल्युमिनियम हो स्टील हो ले सकते हो। और उसके बाद में इसे हम डाल देंगे और ऊपर से बहुत अच्छे से चिकना कर लेंगे।
आप या तो जो चला रहे हो उसी के हेल्प से कर सकते हो या कोई कटोरी ले सकते हो जिसका पेंदी मतलब अच्छा हो, चिकना हो, तो उससे भी कर सकते हो। बिल्कुल चिकना कर लीजिएगा और इवन भी कर लीजिएगा ताकि आपका बर्फ़ी जो है एक बराबर बने, कहीं मोटा पतला ना रहे, इस बात का आप ध्यान रखें। तो इस तरीके से बिल्कुल चिकना कर लीजिए और ठंडा होने के लिए आप छोड़ दीजिए कम से कम आधे एक घंटे के लिए। गर्मी का मौसम है, थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लगेगा, मतलब एक घंटे तो आप छोड़ ही दीजिए ताकि अच्छे से जम जाएँ। और उसके बाद में इसमें कट लगा दीजिए। एक्चुअली जमाने के बाद में 10 मिनट बाद आप कट लगा दीजिएगा और फिर छोड़ दीजिएगा, निकालिएगा मत, मतलब कट लगा के छोड़ दीजिएगा और उसके बाद में एक घंटे तक रहने दें, सेट हो जाए, उसके बाद में आप उसे निकाल लें। मैंने यहाँ पे छोड़ दिया था और मैं दूसरे काम में लग गई थी, मतलब जमने के लिए छोड़ दिया था और उसके बाद मैं दूसरे काम में लग गई थी। और बाद में देखिए मैं कट कर रही हूँ तो काफ़ी सारा एफर्ट डालना पड़ रहा है, मतलब बहुत फोर्सफुली इसे कट करना पड़ रहा है। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि अगर आप जमने के लिए रखें तो दस पाँच मिनट में ही उसमें कट लगा दें, निकालना नहीं है आपको। और उसके बाद में उसे जमने के लिए एक घंटे के लिए छोड़ दें तो निकालने में थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। एक्चुअली हम कुछ गलतियाँ करते हैं तो उसे सीखते भी हैं, तो जो गलतियाँ मैंने करी हैं तो वही मैं आप सबको बता रही हूँ कि आप ये ना करें और दस मिनट में ही उसमें कट लगा दें। तो बस यहाँ पे देखिए मैं निकाल रही हूँ इसे, बहुत ही आसानी से बर्फ़ी निकल जाते हैं। आप देख सकते हो कितनी आसानी से निकल रहे हैं। थोड़े बहुत ये टूट रहे हैं क्योंकि मैंने बाद में कट लगाए थे ना, इसी वजह से। आप पहले लगा दीजिएगा। एक्चुअली मैं बार बार बोल रही हूँ ताकि आप जब बनाएँ तो कोई गलती ना करें, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आप जमने के लिए जब रखें तो पाँच दस मिनट में ही उसमें कट लगा दें और फिर उसको छोड़ दिए घंटे के लिए। क्योंकि जो गलती मैंने की है तो उससे थोड़ा बहुत मुझे मतलब नॉलेज हो चुका है कि भाई क्या हम सुधार सकते हैं, तो इसलिए मैं बता रही हूँ कि आप ये गलती ना कीजिएगा कि उसे एकदम सेट हो जाए उसके बाद में कट लगाएं। तो चलिए यहाँ पे मैंने कट लगा लिए हैं और आप इसमें अपने मन मन पसंद से कोई भी शेप दे सकते हो, मतलब जैसे मन हो वैसे आप इसके पीसेस निकाल सकते हो। मैंने यहाँ पे डायमंड शेप शेप में कट किया है। तो उम्मीद करूँगी कि आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पहली बार मेरे चैनल पे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा और बना के ज़रूर देखिएगा, आप सबको पसंद आएगा। और मैंने आज आपको दो रेसिपी बता दी है, मतलब जब हम घी निकालते हैं तो जो बचता है, जो उसमें वेस्टेज होता है, जो काफ़ी लोग थ्रो कर देते हैं, तो आप किस तरीके से उसे यूज़ कर सकते हैं और किसी को पता भी नहीं लगेगा। एक और आइडिया बताना चाहूँगी मैं, इसमें आप भुने हुए मूंगफली का पाउडर भी ऐड कर सकते हो, उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो चलिए मिलती हूँ किसी और एक अच्छी रेसिपी के साथ में। Thanks for watching.